हेलो गाइज, मैं हूं सोनू और आप देख रहे हैं वायरल इंडिया। इस वीडियो में मैं आप लोगों को 21 प्लस डेली यूज़ में होने वाले वर्ड मीनिंग को बताएंगे विथ सेंटेंसेस के साथ। इस वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आए। Before this subscribe to our channel so that whenever I make a new video you have definitely take notification. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना टाइम लिए। पहला वर्ड है केयरलेस। केयरलेस मतलब होता है लापरवाह। इसको सेंटेंस में यूज करके दिखाते हैं। He is a careless boy. He is a careless boy. वह एक लापरवाह लड़का है। वह एक लापरवाह लड़का है। ऐसे हम केयरलेसनेस मतलब क्या होता है? केयरलेसनेस मतलब होता है लापरवाही। नेक्स्ट वर्ड पार्टिकुलर। पार्टिकुलर मतलब होता है खास या व्यक्तिगत। इसको हम सेंटेंस में प्रयोग करते हैं। I have nothing particular to talk about. I have nothing particular to talk about. मेरे पास बात करने के लिए कुछ भी खास नहीं है। नेक्स्ट वर्ड मेजोरिटी। मेजोरिटी मतलब होता है बहुमत। इसको हम सेंटेंस में प्रयोग करके आपको समझाता हूँ अच्छी तरीके से मेजोरिटी को। जैसे हम they have clear majority. They have clear majority, उनके पास स्पष्ट बहुमत है। आप ऐसा कह सकते हैं कि जिसके पास मेजोरिटी होगा वही जीतेगा, जिसके पास बहुमत होगा वही जीतेगा। नेक्स्ट वर्ड आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल मतलब होता है झूठा या बनावटी। इसको हम सेंटेंस में प्रयोग करके आपको समझाता हूँ अच्छी तरीके से। She always on artificial smile on her face. She always on artificial smile on her face. वो हमेशा अपने चेहरे पर बनावटी मुस्कान बनाए रखती है। Next word why not. Why not मतलब होता है क्यों नहीं। इसको हम सेंटेंस में आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ। Why not relax and enjoy the atmosphere. क्यों ना आराम करें और माहौल का आनंद लें। ऐसे आप लोग सेंटेंस में प्रयोग कर सकते हैं, किसी के आगे कह सकते हैं। वाई नॉट का ऐसे प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड लाइबिलिटी। लाइबिलिटी मतलब होता है दायित्व या जिम्मेवारी। जिसे हम सेंटेंस में देखते हैं, इट इज़ माई लाइबिलिटी, यह मेरा दायित्व है या ये मेरी जिम्मेवारी है, ऐसे आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है गिल्टी। गिल्टी मतलब होता है दोषी या अपराधी। इसे हम सेंटेंस में यूज करते हैं, I am feeling very guilty, मैं दोषी महसूस कर रहा हूँ। नेक्स्ट वर्ड डल। डल मतलब होता है सुस्त या आलसी। He is such a dull boy, वह एक बहुत सुस्त लड़का है, ऐसे हम बोल सकते हैं ना।
He is such a dull boy वह एक बहुत सुस्त लड़का है। Next word well mannered well mannered मतलब होता है शिष्ट या तमीज़दार। इसे हम सेंटेंस में प्रयोग करते हैं He seems to be a well mannered person वह एक शिष्ट व्यक्ति लगता है। ऐसे हम बोल सकते हैं सेंटेंस में प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एडमायर एडमायर मतलब होता है प्रशंसा करना या तारीफ़ करना। I admire your dedication for English learning मैं आपकी इंग्लिश सीखने की निष्ठा या समर्पण की प्रशंसा करता हूँ। आप ऐसे आप डेली यूज़ में एडमायर का प्रयोग कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। नेक्स्ट वर्ड है रिकॉग्नाइज रिकॉग्नाइज मतलब होता है पहचानना। आप सेंटेंस में इसको बोल सकते हैं Sorry I didn't recognize you माफ़ करना, मैंने आपको पहचाना नहीं।
नेक्स्ट वर्ड है एनोय। एनोय मतलब होता है परेशान करना या तंग करना। Don't annoy me, मुझे परेशान मत करो। नेक्स्ट वर्ड है टोलरेट। टोलरेट मतलब होता है सहना या बर्दाश्त करना। I will not tolerate this behaviour, मैं इस व्यवहार को बर्दाश्त नहीं करूँगा। नेक्स्ट वर्ड है वेल विशर। वेल विशर मतलब होता है शुभचिंतक या हितैषी। Khushi is my well wisher, Khushi मेरी शुभचिंतक है। ऐसे आप सेंटेंस में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग कर सकते हैं अपने डेली लाइफ में। नेक्स्ट वर्ड है स्पॉइल। स्पॉइल मतलब होता है ख़राब कर देना या बिगाड़ देना। Don't spoil my mood, मेरा दिमाग ख़राब मत करो या मेरा मूड ख़राब मत करो। नेक्स्ट वर्ड है एक्यूज। एक्यूज मतलब होता है आरोप लगाना या दोषारोपण करना। How can you accuse me of lying, तुम मुझ पर झूठ बोलने का आरोप कैसे लगा सकते हो। नेक्स्ट वर्ड है ड्यू टू, मतलब के कारण या की वजह से। Meeting was cancelled due to heavy storm, भारी तूफान के कारण मीटिंग रद्द कर दी गई। नेक्स्ट वर्ड है लेजीनेस, मतलब आलस या कामचोरों। His failure is the fruit of laziness, उसकी असफलता आलस्य का फल है। नेक्स्ट वर्ड है डिसाइव, मतलब धोखा देना। They were planning to deceive me, वो मुझे धोखा देने की सोच रहे थे। नेक्स्ट वर्ड है स्टिल, मतलब फिर भी अभी तक। Do you still like her, क्या आप अभी भी उसे पसंद करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिनाई, मतलब मना करना या नकारना। No one can deny the fact that learning English is really important, इस बात को कोई नकार नहीं सकता है कि इंग्लिश सीखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट वर्ड है स्किप, मतलब छोड़ देना। I have decided to skip the first chapter, मैंने पहला अध्याय छोड़ने का फैसला किया है। इस वर्ड को डेली यूज़ में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलेगा। Thank you for watching, don't forget to like and share the video. Video देखने के लिए धन्यवाद। इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।